किसान भायो आपके पास चाहिए अगर एक गाय हो या बैंस हो या फिर पांच गाय या बैंस हो या फिर आपके पास डेरी फार्मिंग ही क्यों ना हो आप परतेक गाय बैंस पर 60,000 रुपिया तक का लोन ले सकते हैं और वो भी आपको मातर 4% ब्यास दर पर आपको दिया में इस लोन की प्राप्ति कर सकते हैं आपको कहीं जाने की आवसकता नहीं है आपको बस ये फोरम बरना होगा और फिर अगले 24 गंटे के बितर सीधा पैसा आपके बेंग खाते में जमा हो जाएंगे तो दोस्तों आप इस स्कीम को हलके में मत समझना यहां पर गाय बैंस प के जरिये और लोन के पैसे है ना वो आपको सीधे पैसा किस्तों में जमा करवाना है और किसान भायो कई बार यह 60,000 रुपे का लोन पूरा माफ भी हो जाता है अब आप यह मत समझना कि यह लोन किस परकार माफ होगा यह माफ तब होता है जब आपकी गाय या बैंस किसी ब गाय बैंस लोन स्केम के लिए डोकोमेंट क्या होंगे नमबर दो बात है गाय बैंस लोन की किस्ते हर महीने कितने रुपे जमा करवानी होगी और नमबर तीन पॉइंट है कौन सी बैंक गाय बैंस पर लोन दे रही है नमबर चार पॉइंट है क्या सभी किसान गाय बैंस प पूरी तरह से जांच करेंगे और एक ही करके पॉइंट को सभी किसानों के बीच समझाएंगे ताकि किसान को गाई बैंस पर लोन लेने के लिए किसी भी परकार की दिक्तों का सामना ना करना पड़े तो सबसे पहला पॉइंट है गाई बैंस लोन स्किम के लिए डोकुमेंट क्या होंगे तो डोकुमेंट में पहला डोकुमेंट है आपका अधार कार्ड दूसरा है पैन कार्ड तीसरा है आपका बैंक अकाूंट चोथा आपका पास्पूर्ट साइज फोटो पांचवा अपने जितने भी पस्थू है उसका हेल्थ सर्टिबेट होगा और छटा डोकुम SBI Bank, PNB Bank और ICI Bank ये तीन बैंक ऐसी है जो आप सभी किसान भाईयों को आसानी से लोन उपलब्द करवाती है और 4% ब्यासदर पर आपको लोन दिया जाता है ये बैंक आपको हर जिल्य में हर राज्य के सभी गाउं में उपलब्द भी मिल जाती है यानि जो बड़ा इस्तरका कोई गाउं है वहाँ पर आपको पंजाब नेसल बैंक, HDFC बैंक या पिर PNB बैंक है या SBA बैंक है वो नजदी की ब्रांच साखा में आपके पास अवस्य मिल जाती है अब नमर तीन पॉइंट है कि गाई बैंस लोन की किस्ते हर महिने कितने रुपे जमा करवानी होगी त और ये किस्ते हैं आप हर महिने चु महिने जमा करवा सकते हैं आपको केवल जितना लोन मिला है उसी पर 4% ब्यास पर हर महिने आपकी ब्यास दर की इसाब से 1590 रुपे की एक किस्त जमा करवानी होती है अब चौथा पॉइंट ये रहता है कि क्या सभी किसान गाई बैंस प लोन ले सकते हैं और अन्य कोई भी परकार की सर्ते हैं और अन्य कोई परकार की आउसकता नहीं है केवल आपको सर्तों का पालन करना होता है और लास्ट पॉइंट सवाल यही भी है कि गाई बैंस लोन की आउसक सर्ते क्या है तो सर्त भी इतनी हाड नहीं है लेकिन इनको जान बहेंस होना चाहिए ज्यादा में आप 10 भी गाई रख सकते हैं या 10 बहेंस भी रख सकते हैं तो भी आप इस लोन की प्राप्ति कर सकते हैं नमबर दो सर्त है 18-60 साल किसान की आयू होनी चाहिए और नमबर तीन सर्त है किसी बैंक से पहले का करज बकाया नहीं होना चाहिए यानि आपका कोई भी बैंक से करज बकाया नहीं होना चाहिए और नमबर चार पॉइंट है आपका बैंक अकाउंट आधार कार्ड पैन गाई बैंस लोन स्किम का फाइदा उठा सकते हैं तो किसान सातियों के लिए ये बेस्ट ओफर है सबी किसानों के लिए पूरे देश के जितने भी किसान है वो सबी किसान गाई बैंस पर लोन ले सकते हैं के अंदर सरकार पसू पालन पर विशेश तोर पर बढ़ावा देने के लिए इस स्कीम को लागू किया है अब देश का कोई भी किसान है वो गाई बैंस लोन स्कीम का फाइदा उठा सकते हैं आपको केवल 4% ब्यास दर पर ये लोन दिया जा रहा है अब किसान सात्यों कई बैंकों में 7% भी ब्यास दर है लेकिन अगर आपको 4% ब्यास पर ये लोन लेना है तो आप अपने नजदीक में जिस बैंक में आपका बैंक अकाउंट है वहाँ जाकर आपको पसू किसान क्रेडिट कार्ड के लिए अपलाई करना होगा और जैसे ही आपका अपलाई प्रोसेस हो जाएगा उसके बाद आपको एक पैन कार्ड के जैसा आपको पसू किसान क्रेडिट कार्ड दिया जाएगा और इस पसू किसान क्रेडिट कार्ड के मादम से आप अपलाई करेंगे आप पसु-पालन के लिए गाई बेंस लोन स्किम के लिए अपलाई करेंगे तो आपको 4% बयासदर ही आपको देने पड़ेगी ज्यादा आपको बैंक में आपको बयासदर नहीं देने पड़ेगी लेकिन ये पसु किसान क्रेडिट कार्ड बनाना बहुत ही जरूरी होगा आपके लिए इससे बेस्ट ओफर लॉन स्किम नहीं हो सकता इसके अलावा आप गाई बैंस लोन स्किम के अलावा आप बकरी फार्मिंग या फिर मुर्गी फार्मिंग के लिए भी लोन ले सकते हैं लेकिन ये स्किम केवल गाई बैंस लोन स्किम के तहत किसानों के लिए यह HDFC बैंक, SBA बैंक, पंजाब नेसल बैंक और ICI बैंक की ओर से ओफर निकाला गया है सभी बैंकों में आदेश दिया गया है मोदी सरकार की ओर से आदेश दिया गया है कि अब देश में पसू पालन पर विश्यस तोर पर ध्यान दिया जाए ताकि देश का हर किसान के पास रोजगार हो किसी भी किसान के पास कोई भी किसान डेरी फार्मिंग खोलना चाते है तो उस किसान के पास सुरुवात में पसू खरीदने के लिए पैसे नहीं है तो वो यहां से लोन लेकर अपने इस डेरी फार्मिंग की शुरुवात कर सकता है गाई बैंस का पालन पॉसन करके दूज से अच्छी कमाई कर सकता है तो इस ओफर को और इस लोन स्किम को हमने इस वीडियो में समझाया है और सभी पॉइंट्स को कलियर किया है आप अगर इन पॉइंटों में से कोई अन्य पॉइंट छुट गया है और आपके कोई दिमाग में ऐसे सवाल है कि हमें गाई बैंस लोन स्किम के लिए इस परकार के सवाल का भी जवाब चाहिए तो आप कमेंट जरूर करना नए वीडियो में उस कमेंट के बारे में